तो केलकेरिया और पराइटा में यही एक डिफरेंस है दोनों स्लो हैं दोनों में बहुत सारे फीचर्स मैच होते हैं दोनों मोटे होते हैं दोनों सुस्त होते हैं दोनों थुल्थुले होते हैं लेकिन केलकेरिया स्लो है पर इंटलिजेंट है बराइटा में इंटलिजेंसी क जबकि बराइटा काप के हड़ियों में अच्छी ताकत है मजबूत है लेकिन वो सीखने पारा चलने के लिए बराइटा काप में लर्निंग डिफिकल्टी है बराइटा काप भी स्लो है सुस्त है उनका डेवलपमेंट भी बहुत स्लो होता है फिजिकल ग्रोथ हो या मेंटल ग्रोथ दोनों ही अपने उमर से काफी पीछे चलते हैं बराइटा काप का शरीर बढ़ता है पर दिमाग नहीं बढ़ता इसको आप याद रखेगा बराइटा काप का बॉड़ी तो बढ़ जाता है लेकिन दिमाग नहीं बढ़ता मैं आपको एक और एक्जामपल देता हूं बराइटा काप का मेरे एक पेशन्ट थे, वो मेरे क्लीनिक में आये, और उसक मेरा क्लीनिक फर्स्ट फ्लोर पर हुआ करता था, स्टेशन के नजदीक, वो स्टेशन पर उत्रे हैं, अच्छा मेरा क्लीनिक बहुत ही एकदम स्टेशन के एकदम सामने था, कोई अगर स्टेशन से बाहर भी आता, तो मेरे क्लीनिक में पहुँच जाता, लेकिन इनके साथ ऐसा था, इस स्टेशन से उतर कर, मेरे क्लीनिक की बिल्डिंग के नीचे आकर मुझे फोन करते हैं, बोलते हैं नहीं आप आईए और मुझे लेकर जाएए, आप इमेजन करिए, वो मुझे फोन करके कहते हैं, कि मैं मैं यहां नीचे खड़ा हूं, आप आईए, मुझे लेकर जाएए, मैंने का, आप आईए फर्स फ्लोर को, वो कहते हैं, नहीं नहीं, मैं अंदर नहीं आऊंगा, आप आईए, यहां वाच्मेन बैठा हुआ है, मैंने बोला, ठीक है वाच्मेन को बोलो कि आपको मेरे पास को मिलना है, ठीक है मैंने काफी किंविंस करके वाच्मेन को मैंने बोला कि मेरी बात करहों, वाच्मेन ने उनको बताए कैसे जाना है, तो वह वापस आये, और दरवाजे के पास पहुंचकर, वापस से फोन करते है, बोलते है, सर आप बाहर आया ना, मैंने अगा, आईए आप अंदर आजाईए बोलते हैं यहां पर कोई लड़की बेटी रिसेप्शन पर मैंने बोला आप आईए अंदर आए उनको बताई आपको मेरे पास आना है लेकिन वह वहां पर भी नहीं आए अल्टिमेटली मुझे दरवाजा खोल कर मुझे अपने केविन से निकल कर उनक को का आई अंदर यानि टिमीडिटी की हाइट ही है तो इतना उनका जो डेवलप्मेंट होता है माइंड का वो इतना कमजोर होता है